Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics Chemistry मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर Whatsapp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
तो इस क्वेश्चन हमसे बोला है कि object of size 3 centimetre is placed 14 centimetre in front of a concave lens having focal length 21 centimetre. ठीक है, हमें ऑब्जेक्ट की हाइट दी है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस दी है फ्रॉम लेंस एंड लेंस की फोकल लेंथ भी हमें दी हुई है। तो हमें बोल रहा है कि describe the image produced by the lens, what happens if the lens is moved further from the, if the object is move further from the lens. ठीक है, तो concave lens है हमारा, राइट, तो ये हमारा concave lens हो गया। इससे हमने 14 सेंटीमीटर अवे यहाँ पे ये डिस्टेंस हमारी 14 सेंटीमीटर हो गई। ठीक है, 14 सेंटीमीटर अवे हमने इससे 3 सेंटीमीटर लॉन्ग एक ऑब्जेक्ट हमने यहाँ पे प्लेस कर रखा है, है ना, और इसकी जो फोकल लेंथ है वो हमारी 21 सेंटीमीटर है। ठीक है, तो हमें फाइंड आउट करना है कि इसकी इमेज के बारे में हमें बताना है कि इसकी इमेज का क्या क्या होगा, राइट। तो ये साइड इसके लिए क्या होगी, पॉजिटिव साइड, ये साइड इसके लिए नेगेटिव, है ना। तो इसकी जो फोकल लेंथ है वो हमारी क्या होगी, फोकल लेंथ इसके पीछे की तरफ लाई करती है। फोकल लेंथ हमारी इसकी 21 centimetre, 21 centimetre minus 21 centimetre, है ना। Object distance u will be minus fourteen centimetre. तो हम यहाँ से इमेज डिस्टेंस निकाल लेंगे, वी मिरर फॉर्मूला अप्लाई कर देते हैं, one by F is equal to one by V minus one by U, right. तो minus of one by twenty one will be equal to minus of is equal to one by V और ये minus minus plus one by fourteen, है ना। तो वन बाई वी की वैल्यू क्या आ गई, minus one by twenty one minus one by fourteen. तो यहाँ से इसका एलसीएम कितना आ जाएगा हमारा, ट्वेंटी फोर्टी टू हमारा एलसीएम आ गया, है ना। तो ये कितना टाइम हो जाएगा, टू और माइनस ये हो जाएगा माइनस टू माइनस थ्री, है ना। तो ये कितना आ गया हमारे, जो वी की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, minus forty two by five. ठीक है, तो जो हमारी इमेज डिस्टेंस है वो minus forty two by five centimetre आ गई, राइट। तो इमेज हमारी मतलब यहाँ कहीं बनेगी पीछे की तरफ minus forty two by five centimetre distance पे, ठीक। तो अब हम बात करते हैं इमेज, इमेज की हमने कोऑर्डिनेट्स फाइंड आउट कर लिए। अच्छा, और जो ये कॉन्वेक्स लेंस, ये लेंस कैसा है हमारा, concave lens है, है ना। तो पहले हम मैग्निफिकेशन भी फाइंड आउट कर लेते हैं। तो मैग्निफिकेशन क्या होता है हमारा, वी अपॉन यू, है ना, वी अपॉन यू, इमेज की डिस्टेंस अपॉन ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस। तो इमेज डिस्टेंस हमारी कितनी है, minus forty two by five upon U, object distance कितनी थी, फोर्टीन, है ना। तो ये कितना हो गया हमारा, ये three minus three by five minus sorry object distance भी हमारी माइनस फोर्टीन थी ना, तो माइनस माइनस प्लस, तो ये मैग्निफिकेशन की वैल्यू हमारी क्या आ गई, थ्री बाई फाइव आ गई। अच्छा, मैग्निफिकेशन हमारा क्या है, पॉजिटिव आया, तो पॉजिटिव मैग्निफिकेशन हमारा क्या इंडिकेट करता है कि जो इमेज है वो हमारी कैसी होगी, इरेक्ट होगी, है ना। अगर इरेक्ट होगी तो जो इमेज है वो हमारी वर्चुअल भी होगी। तो हमारी इमेज के नेचर के बारे में हमारे पास दो चीज़ें पता चल गई कि ये इमेज जो है वो वर्चुअल है और इरेक्ट है। ऑल्सो मैग्निफिकेशन की वैल्यू थ्री बाई फाइव मतलब वन से छोटी है, तो जो इमेज होगी हमारी डिमिनिश्ड होगी।
डिमिनिश्ड इमेज हमारी प्रोड्यूस होगी, ठीक है। इमेज की जो हाइट होगी वो कितनी होगी, तो इमेज क्या है थ्री बाई फाइव टाइम्स, हमारी मैग्निफिकेशन कितना है थ्री बाई फाइव टाइम्स है, है ना। तो क्या होता है magnification equals to height of image upon height of object, है ना। तो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमें दी हुई है, हाइट ऑफ इमेज निकालनी, तो हाइट ऑफ इमेज क्या हो जाएगी magnification times height of object, तो three by five into three, तो ये हमारी nine by five, nine by five centimetre हमारी जो है वो इमेज हाइट होगी, ठीक है। अब हमने ये चीज़ डिस्कस कर ली। अच्छा, और हमसे क्वेश्चन में क्या पूछा था कि फर्दर हमसे क्या बोला है कि what happens if the object is move further from the lens, अगर हम ऑब्जेक्ट को लेंस से दूर ले जाएँगे तो क्या होगा, ठीक है। तो पहली बात तो इसकी focal लेंथ कितनी है हमारी 21 सेंटीमीटर है, है ना। तो ऑब्जेक्ट जो है हमारा इसके फोकस इसका यहाँ कहीं होगा ना, फोकस और पोल के बीच के अंदर रखा है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम ऑब्जेक्ट को दूर लेके जाएँगे तो जैसे इमेज हमारी इसकी कहाँ पे बन रही थी फोर्टी टू बाई फाइव पे, तो अप्रोक्सीमेटली ये टेन के अराउंड मतलब यहाँ कहीं इसकी इमेज बन रही थी, है ना, ऑब्जेक्ट और पोल, पोल के बीच के अंदर यहाँ पे कहीं इसकी ऐसे इरेक्ट इमेज बन रही थी, राइट। तो अगर हम इसको जैसे जैसे ऑब्जेक्ट को पीछे की तरफ लेके जाएँगे तो जो हमारी इमेज है that will also move towards focus, है ना, ये हमारी फोकस तक मूव करेगी, लेकिन जैसे ही फोकस के बियॉन्ड जाएगा तो उसके बाद ये इमेज हमारी मूव नहीं करेगी, राइट। तो move towards focus, move towards focus, जैसे जैसे हम दूर लेके जाएँगे ऑब्जेक्ट को, जो हमारी इमेज है वो फोकस के टूवर्ड्स मूव करेगी, ठीक है।